हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आपका LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, हमारा सेशन चल रहा था और इसमें हम बात कर रहे थे स्विट्जरलैंड के संविधान के बारे में। दोस्तों, स्विट्जरलैंड के संविधान में हम लास्ट क्लास में संविधान की विशेषताओं को कंप्लीट कर चुके थे और अब हम बात करेंगे इसके कार्यपालिका के बारे में। ठीक है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो दोस्तों प्लीज़ लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि ये बीए के छात्रों को समर्पित एक ऐसी क्लास है दोस्तों जो पूरे यूट्यूब पे नहीं मिलेगी आपको, कि जिस प्रकार से मैं आपको यहाँ पर हर लेक्चर में हर टॉपिक पर जो डिटेल देने का प्रयास कर रहा हूँ दोस्तों, वो आपको कहीं और नज़र नहीं आएगा। मुझ पर भी विश्वास मत कीजिए, आप एक बार यूट्यूब पर जाकर सर्च भी करेंगे दोस्तों तो वहाँ पर आपको सिर्फ पॉइंट पढ़ाए जाएंगे, लेकिन मैं यहाँ पर आपको एक टॉपिक वाइज पूरे सिलेबस का पूरा कंप्लीट कंप्लीट सिलेबस ही मैं एक टॉपिक वाइज लेकर आपके लिए आया हूँ। और बीए के सभी सब्जेक्टों में दोस्तों सभी विषयों को मैं यहाँ विस्तार से ही पढ़ाने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, तो चलो टाइम को गवाए गंवाने के बजाय शुरू करते हैं अपने सेशन को। और इस सेशन में हम विशेषताओं के बारे में चर्चा कंप्लीटली कर चुके थे और विशेषताओं के बाद में अब हमारा सेशन होगा नेक्स्ट से स्विट्जरलैंड के संविधान की कार्यपालिका से हम आज शुरू करेंगे। दोस्तों, स्विट्जरलैंड की कार्यपालिका के अंतर्गत हम तीन चैप्टरों को पढ़ने वाले हैं, जिसमें पहला चैप्टर होगा हमारा संरचना। ठीक है, उसके बाद हम कार्यपालिका की विशेषताओं के बारे में बात करेंगे और उसके बाद हम बात करेंगे कार्यपालिका की विभिन्न शक्तियों के बारे में कि कार्यपालिका को कौन-कौन सी शक्तियां प्राप्त हैं। ठीक है, उन शक्तियों के अंतर्गत ही दोस्तों यहाँ पर हमारे जो है कार्य भी, कार्यपालिका के जो कार्य हैं कि किस किस प्रकार के इसको कार्य सौंपे गए हैं, वो सभी कार्य भी इसमें इंक्लूड हो जाएंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं अपना सेशन, जिसमें हम शुरू करेंगे संरचना से। ओके, कि स्विस कार्यपालिका की संरचना किस प्रकार से होती है। तो दोस्तों इसके अंतर्गत हम पढ़ने वाले हैं चार पॉइंटों का हम विशेष अध्ययन करने वाले हैं। यहाँ पर चार चार पॉइंटों पे हम बात करेंगे। तो इसमें चार पॉइंट है दोस्तों की योग्यता कि स्विट्जरलैंड के संविधान के अंतर्गत स्विट्जरलैंड के कार्यपालिका का हिस्सा बनने के लिए उस सदस्य में कौन-कौन सी योग्यता होनी चाहिए। दूसरी बात कि कार्यपालिका के सदन का कार्यकाल कितने वर्षों का होगा। तीसरा कि जो इसके सदस्य होंगे उनको वेतन और भत्ते किस-किस प्रकार से दिए जाएंगे और कितने दिए जाएंगे। नेक्स्ट होगा हमारे अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के बारे में हम शॉर्ट में समझने का प्रयास करेंगे कि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष क्या होते हैं, किस प्रकार से इनकी नियुक्ति होती है और कितने समय के लिए इनकी नियुक्ति होती है। ठीक है, तो शुरू करते हैं सेशन। तो दोस्तों हम एक एक करके इन पॉइंटों को समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे योग्यता के बारे में। तो दोस्तों जब हम योग्यता की बात करते हैं तो यहाँ से एक बात समझ आती है कि कार्यपालिका हो चाहे न्यायपालिका हो या फिर विधायिका हो, किसी भी देश के ये तीन स्तंभ होते हैं और तीनों स्तंभ पृथक रूप से बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं और अपने आप में विशेष महत्व रखते हैं। उसी प्रकार से यहाँ पर भी जो कार्यपालिका की हम बात कर रहे हैं, स्विट्जरलैंड की संविधान की कार्यपालिका की हम बात कर रहे हैं दोस्तों, तो इस कार्यपालिका के अंतर्गत जो इसके सदस्य होंगे, ये इन सदस्यों को बनने में इनकी क्या-क्या योग्यता इनकी होना चाहिए, कौन-कौन सी योग्यताओं का यहाँ पर चर्चा की गई संविधान के अंतर्गत, उस बारे में हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं। तो इसमें दोस्तों देखिए यहाँ स्पष्ट लिखा हुआ कि अगर आप सॉरी अगर जैसे कि स्विट्जरलैंड का जो भी नागरिक होगा, अगर वो नागरिक या स्विट्जरलैंड कहें कि स्विट्जरलैंड का कोई भी नागरिक यदि वो प्रतिनिधि सभा का सदस्य बनने की योग्यता रखता है तो वो कार्यपालिका का सदस्य बन सकता है। अब प्रतिनिधि सभा क्या होती है? जैसे हमने ब्रिटेन के संविधान में दोस्तों दो सभाएं पढ़ी थी, एक निम्न सदन और एक उच्च सदन। निम्न सदन जैसे कि प्रतिनिधि सभा को हमने देखा था वहाँ पर, और वहीं उच्च सदन में हमने देखा था कॉमन सभा, सॉरी सीनेट को देखा था, ठीक है। तो इस प्रकार से सीनेट और प्रतिनिधि सभा जो होती है, सीनेट हमने ठीक है ना, तो सीनेट उच्च सदन इसमें कहलाएगा और प्रतिनिधि सभा जो है निम्न सदन कहलाता है, ठीक है। तो अगर कोई व्यक्ति जिसके पास में प्रतिनिधि सभा का सदस्य बनने की योग्यता है, वो कोई भी व्यक्ति कार्यपालिका का सदस्य बन सकता है, ठीक है। और इस बात की चर्चा की गई है संविधान के अनुच्छेद 175 में, ठीक है ना। तो ये क्लियर हो गया कि वह नागरिक वह नागरिक अर्थात स्विट्जरलैंड का कोई भी नागरिक अगर वो प्रतिनिधि सभा का सदस्य बनने की योग्यता रखता होगा तो वो कार्यपालिका का सदस्य भी बिल्कुल बन सकता है। और इसी के अंतर्गत दोस्तों एक प्रावधान ये भी किया गया है जो कि लगभग सभी संविधानों में आपको देखने को मिलेगा, किसी भी लोकतंत्र के देश के संविधान में आपको देखने को आसानी से मिल जाएगा कि जो भाषाई क्षेत्र होते हैं दोस्तों, जो भाषाई क्षेत्र होते हैं, जो अल्पसंख्यक क्षेत्र होते हैं, जो अनडेवलप्ड क्षेत्र हो होते हैं दोस्तों, उनको विशेष प्रतिनिधित्व दिया जाता है संविधान के अंतर्गत, ठीक है। तो इसी प्रकार से स्विट्जरलैंड के संविधान में भी जो भाषाई क्षेत्र हैं दोस्तों, उन भाषाई क्षेत्रों को भी विशेष प्रतिनिधित्व यहाँ दिया गया है। उन भाषाई क्षेत्रों में से जो है चार सदस्य तो आएंगे जर्मन भाषा वाले, ठीक है, उसी प्रकार से दो सदस्य आएंगे फ्रेंच भाषा वाले और एक सदस्य आएगा इटालियन भाषा वाला। तो इस प्रकार से दोस्तों तो ये सात जो पद होते हैं, जो यहाँ पर कार्यपालिका में सात जो पद है दोस्तों, सातों पदों को इस प्रकार से रिजर्व किया गया है कि तीन भाषाओं में से किस किस प्रकार से कितने कितने सदस्यों को लिया जाएगा, इस प्रकार से यहाँ पर ये इनकी सीटें रिजर्व की गई हुई होती है, ठीक है ना। और दोस्तों यहाँ की जो सरकार है इसमें सभी दलों को प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया है।
सभी दलों को, चाहे वो क्षेत्रीय दल हो, चाहे वो राज्य स्तर का दल हो, चाहे वो राष्ट्रीय दल हो, सभी दलों को यहाँ पर दोस्तों प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया है। अर्थात कोई भी दल कार्यपालिका, कोई भी दल का सदस्य कार्यपालिका का सदस्य बन सकता है, है ना। नेक्स्ट मूव करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट देखते हैं कार्यकाल, कि कार्यपालिका के सदस्यों का या कार्यपालिका है कि कार्यपालिका का कार्यकाल कितना होगा। तो दोस्तों कार्यपालिका का कार्यकाल चार वर्ष का होता है। देखिए हर देश के जो सभा होती, हर देश की संसद होती है या सरकार है, सभी का कार्यकाल अलग अलग है दोस्तों। किसी को अगर आप कंपेयर करके पढ़ेंगे ना तो ज़्यादा उचित होगा, ठीक है। जिस प्रकार से अमेरिका के साथ अगर अपन स्विट्जरलैंड का कंपेरिजन करें तो स्विट्जरलैंड के संविधान और अमेरिका के संविधान में काफ़ी चीज़ें सिमिलर हैं ना। जिस प्रकार से कार्यकाल सिमिलर हो जाता है, राष्ट्रपति की कुछ शक्तियां सिमिलर हो जाती है, जो प्रतिनिधि सभा है, प्रतिनिधि सदन है और सीनेट है, ये भी वहाँ पर कॉमन हो जाते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों बहुत सारी समानता है। इस प्रकार से अगर आप कंपैरिजन करते हुए पढ़ेंगे तो आपको ये चीज़ें आसानी से याद रह जाएंगी, ठीक है ना। तो कार्यपालिका का कार्यकाल की जब हम बात करें तो जो परिषद होती है दोस्तों सात सदस्यों की, उस परिषद का जो कार्यकाल होता है वो होता है चार वर्ष का, ठीक है ना। और बीच में जो परिषद के अगर मान लीजिए कोई वो परिषद जो है, जो कार्यपालिका, कार्यपालिका को ही परिषद बोला जा रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो अगर ये कार्यपालिका बीच में ही अगर भंग हो जाती है दोस्तों तो संसद नई परिषद का चुनाव कर सकती है, ठीक है। लेकिन, लेकिन याद रखिए अगर भंग होती है तो, है ना, अगर परिषद या अर्थात कार्यपालिका यदि भंग होती है बीच में ही, भंग अर्थात कि पूरी खत्म हो जाती है, तो संसद नई परिषद का चुनाव करेगी। लेकिन अगर मान लीजिए कि उसमें किसी अध्यक्ष का, किसी उपाध्यक्ष का या कोई इम्पोर्टेंस कोई सदस्य है, उन सदस्यों का अगर कोई मृत्यु हो जाती है या फिर वो त्याग पत्र दे देते हैं दोस्तों, तो इस स्थिति में जो समय बचा हुआ है, जो समय शेष बचा हुआ है, उस समय के लिए वो परिषद ही दूसरे व्यक्ति का चुनाव कर सकती है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर एक बात यहाँ पर और ऐड की गई है कि अनुभव के लाभ के लिए, अनुभव के लाभ के लिए अर्थात ये कि देखिए कोई भी व्यक्ति अगर मान लीजिए परिषद में लंबे समय तक बना रहता है दोस्तों, तो उसको अनुभव ज़्यादा हो जाता है और किसी भी देश के डेवलपमेंट के लिए, विकास के लिए अनुभव काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो इसलिए यहाँ पर एक पॉइंट यहाँ इन लोगों ने ये भी रखा हुआ है कि अनुभव का लाभ प्राप्त करने के लिए, अनुभव का लाभ दोस्तों प्राप्त करने के लिए, एक सेकेंड, यहाँ पर अनुभव का लाभ प्राप्त करने के लिए ये व्यवस्था की गई है कि कोई भी सदस्य को एक से ज़्यादा बार चुना जा सकेगा, ठीक है, किसी भी सदस्य को एक से ज़्यादा बार चुना जा सकेगा। तो दोस्तों ये व्यवस्था यहाँ पर स्पेशली की गई है, ठीक है।
नेक्स्ट है वेतन भत्ते और विशेषाधिकार। दोस्तों कार्यपालिका के जो सात सदस्य हैं, जो परिषद, जिन सात सदस्यों से मिलकर के परिषद बनी है, इन सात सदस्यों को वेतन किस प्रकार से मिलेगा, अध्यक्ष उपाध्यक्ष को वेतन किस प्रकार से मिलेगा। तो दोस्तों देखिए कि जो इसके सदस्य हैं, कुल मिलाकर हमने देखा था कि यहाँ सात सदस्यों से एक परिषद बनी है, उस, उसी परिषद को हम कार्यपालिका बोल रहे हैं, ठीक है। तो इस सात सदस्यों में से दोस्तों एक सदस्य तो होगा अध्यक्ष, ठीक है, और एक होगा उपाध्यक्ष। बाकी सदस्य कितने हो जाएंगे, पांच सदस्य बचेंगे। तो दोस्तों इन्हीं पांच सदस्यों को अस्सी हज़ार फ्रैंक वार्षिक वेतन मिलता है। और जब अध्यक्ष की दोस्तों बात आती है तो अध्यक्ष को इस अस्सी हज़ार में दस हज़ार एक्स्ट्रा जोड़ दिए जाते हैं, अर्थात कि नब्बे हज़ार फ्रैंक वार्षिक वेतन अध्यक्ष को मिलता है, है ना। और पेंशन की, पेंशन दोस्तों जो इनको सैलरी अर्थात कि जो तनख्वाह मिलती है, जो वेतन मिलता है, उस वेतन का 40 से साठ परसेंट, साठ परसेंट जो है इनको पेंशन प्राप्त होती है। किसकी, वेतन की 60%। जैसे मान लीजिए कि अगर अध्यक्ष या किसी भी सदस्य को ले लीजिए, मान लीजिए कि अगर सौ रुपये इनकी सैलरी है, ठीक है, सौ रुपये सैलरी है, तो दोस्तों इसको पेंशन कितनी मिलेगी, अगर चालीस परसेंट देखेंगे तो यहाँ पर चालीस रुपये इनको पेंशन मिलेगी, ठीक है, साठ परसेंट देखेंगे तो साठ रुपये जो है इनको एक्स्ट्रा पेंशन मिलेगी, ठीक है। तो इस प्रकार से अगर हम पेंशन बात करें तो एक सौ साठ रुपये या फिर एक सौ चालीस रुपये इनकी पेंशन, टोटल वेतन और पेंशन दोनों हो जाती है, ठीक है। और अन्य अगर इसे सैलरी को अगर इनके हम देखते हैं ना दोस्तों, तो अन्य जो दूसरे देश हैं उन देशों की सैलरी से बहुत ही कम सैलरी ये देश प्रोवाइड करता है अपने मंत्रियों को, ठीक। नेक्स्ट है अध्यक्ष और उपाध्यक्ष। तो दोस्तों अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की कहानी ये है कि जो संघीय सभा है, अर्थात कि ये संविधान जो है स्विट्जरलैंड का संविधान, इसमें दोस्तों सदस्यों में संघीय सभा मतलब कि जो मंत्रिमंडल है स्विट्जरलैंड का, जो मंत्रिमंडल है दोस्तों, उस मंत्रिमंडल का कोई भी सदस्य अध्यक्ष का चुनाव लड़ सकता है। मैंने आपको जब हम विशेषताओं को पढ़ रहे थे तब भी हमने बात की थी, इसकी एक विशेषता ये है कि इसका जो अध्यक्ष होगा उस अध्यक्ष को ही हम राष्ट्रपति बोलते हैं, ठीक है। स्विट्जरलैंड के मंत्रिमंडल का जो अध्यक्ष होगा दोस्तों, वो अध्यक्ष ही राष्ट्रपति कहलाता है, और जो अध्यक्ष होता है ना वो मंत्रिमंडल का ही सदस्य होता है। ये अब आप विशेष याद रखिए। तो मंत्रिमंडल का सदस्य ही यहाँ का अध्यक्ष होगा और वही अध्यक्ष यहाँ का राष्ट्रपति कहलाता है, ठीक है। और अध्यक्ष दोस्तों यहाँ पर एक वर्ष के लिए चुना जाता है, ठीक है। और इसी प्रकार से उपाध्यक्ष भी एक वर्ष का ही इसका उपाध्यक्ष का भी कार्यकाल होता है। तो यहाँ से क्या मतलब हुआ कि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों एक वर्ष के लिए ही चुने जाते हैं, ठीक है। लेकिन एक यहाँ पर विशेष बात ये आ जाती है कि अगर क्वेश्चन आता है कि क्या स्विट्जरलैंड के संविधान के अंतर्गत, स्विट्जरलैंड के संविधान के अनुसार क्या अध्यक्ष को एक से अधिक बार चुने जाने का अधिकार है या नहीं, तो दोस्तों बिल्कुल है कि स्विट्जरलैंड के संविधान के अंतर्गत जो स्विट्जरलैंड का अध्यक्ष है मंत्रिमंडल का जो अध्यक्ष है, संघीय सभा का जो अध्यक्ष है, वो एक से अधिक बार चुनने, चुन के आने का अधिकार रखता है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये था हमारा कार्यपालिका की संरचना। नेक्स्ट में हम बात करेंगे दोस्तों कार्यपालिका की, कार्यपालिका की संरचना हमारी कंप्लीट हो जाती है और अब हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में कार्यपालिका की विशेषताओं।